नमस्कार, मैं Dushyant singh एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत ही बढ़िया तरीके से चल रही होगी। भारत का स्वतंत्रता संघर्ष यानी Indian National Movement वाला जो पार्ट है, UPPSC की आप कोई भी परीक्षा उठा करके देखें, चाहे आप पीसीएस प्रीलिम्स की बात करें, चाहे आप आरओ एआरओ की बात करें, हिस्ट्री में ये वाला जो पोर्शन है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। UPPSC का सिलेबस भी आपने देखा होगा तो आपने ये भी देखा होगा कि सिलेबस में Indian National Movement वाला जो पोर्शन है इसको अलग से मेंशन किया गया है। और यही कारण है कि इतिहास के जितने भी प्रश्न पूछे जाते हैं उसमें से सबसे ज्यादा वेटेज जो रहता है वो Indian National Movement का रहता है। 2021 के आरओ एआरओ के प्रीलिम्स में भी टोटल जो क्वेश्चंस पूछे गए थे इतिहास के 20 थे और 20 में से 14 प्रश्न अकेले मॉडर्न हिस्ट्री से पूछे गए और मॉडर्न हिस्ट्री में भी जो सबसे ज्यादा वेटेज रहा था वो Indian National Movement का ही रहा था। तो आज से भारत का स्वतंत्रता संघर्ष यानी Indian National Movement वाला जो टॉपिक है इसको मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं। और एक चीज यहां से आप बिल्कुल समझ करके चलिएगा, इसको अपने दिमाग में रखिएगा कि पहले आरओ एआरओ का पेपर होना है और उसके बाद में पीसीएस का प्रीलिम्स होना है। मेरी आदत है कि मैं चीजें कभी भी इस तरीके से खत्म नहीं कराता कि आपको फिर दोबारा से कभी दूसरी जगह पर वो चीज पढ़ने की जरूरत हो। ये थोड़ा सा बड़ा टॉपिक है, एक ब्रॉड टॉपिक है, तो इस वजह से इसको मैं छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड करते हुए आपको पूरा कराऊंगा और उसके बाद में जैसे ही 3 से 4 दिन में ये कंप्लीट हो जाएगा, मैक्सिमम 3 से 4 दिन ही इसमें लगेंगे। और मैं चाहता हूं कि इस वाले पोर्शन को जब मैं आपको कंप्लीट करा रहा हूं तो इस तरीके से कंप्लीट कराऊं कि आपको फिर दोबारा से किसी भी किताब से या किसी भी अन्य सोर्स से इस वाले टॉपिक को पढ़ने की जरूरत ना पड़े। तो पहले छोटे-छोटे पार्ट्स में वीडियो बनाएंगे, फिर बाद में इनको कंपाइल करके मैं फिर दोबारा से अपलोड कर दूंगा। छोटे-छोटे पार्ट्स में वीडियो बनाने का मेरा रीज़न ये है क्योंकि मैंने काफ़ी बार बड़ी-बड़ी वीडियोस डाली हैं, आप लोग कहीं ना कहीं या तो मुझे लगता है बोर हो जाते हैं या आप बड़ी वीडियोस देखना पसंद नहीं करते, तो इस वजह से मैं दस-दस बारह-बारह मिनट के छोटे-छोटे सेक्शंस में बांट करके इस वाले पूरे पोर्शन को कंप्लीट कराऊंगा, फिर बाद में इसको कंपाइल कर दूंगा ताकि पेपर के टाइम पर आप पूरे के पूरे इस कंटेंट को, ये जो पूरा पूरा टॉपिक है, इसको बहुत अच्छी तरीके से रिवाइज कर सकें। और मैं आपको इस बात की गारंटी दे रहा हूं, मैं 5 मिनट आपके टॉपिक स्टार्ट करने से पहले इसीलिए ले रहा हूं ताकि मैं आपको चीज़ें थोड़ी सी क्लियर कर सकूं। ये वाला जो टॉपिक है Indian National Movement, मैं आपको इस बात की गारंटी दे रहा हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद में या जो पूरा जो सेशन मैं कराऊंगा इसको देखने के बाद में आपको Indian National Movement कम से कम कहीं से पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जितने भी फैक्ट्स हैं सारे के सारे फैक्ट्स इसमें कवर हैं और सिर्फ फैक्ट्स ही मैं आपको नहीं पढ़ा रहा, आपको कहीं पर भी ऐसा नहीं लगेगा कि चीज़ें छूट रही हैं या कहीं ना कहीं कनेक्टिविटी नहीं बन पा रही है। एक कहानी के थ्रू सारी की सारी चीज़ें आपके दिमाग में होंगी, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, जो भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन है उसको मुख्य रूप से 3 चरणों में बांटा जाता है।
ठीक है, तो पहला चरण कहां से स्टार्ट होता है? जहां पर इंडियन नेशनल Congress की स्थापना होती है, भारतीय राष्ट्रीय Congress की स्थापना होती है। तो भारतीय राष्ट्रीय Congress की स्थापना से लेकर के बंगाल का विभाजन जो होता है 1905 में लॉर्ड कर्जन के समय में, 1885 से लेकर के 1905 तक की जो समयावधि है इसको हम प्रथम चरण मानते हैं, पहली स्टेज मानते हैं भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के संबंध में। तो प्रथम चरण में मुख्य रूप से क्या होता है, इंडियन नेशनल Congress की स्थापना होती है और धीरे-धीरे इंडियन नेशनल Congress जो है वो एक तरह से अपनी ग्रोथ करती है, यहाँ पर उसका विकास होता है। द्वितीय चरण 1905 के बाद से स्टार्ट होता है और ये जाता है 1905 से लेकर के 1919 तक। इस समयावधि को भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के द्वितीय चरण के रूप में देखा जाता है। स्टार्टिंग में आपने देखा था कि 1885 में इंडियन नेशनल Congress की स्थापना होती है, तब उसके लक्ष्य कुछ और हुआ करते थे जिसको आप आगे देखेंगे। द्वितीय चरण में इंडियन नेशनल Congress जो है वो पूरी तरीके से विकसित होने लगती है और उसके जो लक्ष्य होते हैं वो स्पष्ट होने लगते हैं। कहीं ना कहीं आप ये कह सकते हैं संक्षेप में कि द्वितीय चरण की जो समयावधि है 1905 लेकर 1919 तक की, उसमें जो Congress का लक्ष्य था वो सीधा क्या हो जाता है, स्वराज की प्राप्ति। ठीक है, फिर इसके बाद में तीसरा चरण स्टार्ट होता है 1919 के बाद से। 1919 से लेकर के भारत की स्वतंत्रता तक यानी 1947 तक का जो काल है या इसकी जो समयावधि है, इसको हम भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के तीसरे चरण के रूप में देखते हैं। और मुख्य रूप से इस तीसरे चरण को ही हम Gandhi का युग इसको कह सकते हैं, गांधीयन एरा इसको कह सकते हैं। इसमें भारतीय राष्ट्रीय Congress का लक्ष्य हो जाता है डोमिनियन स्टेट्स, यानी जिसको हम कह सकते हैं पूर्ण स्वराज। ठीक है, तो यहां पर आप देखेंगे कि पहले Congress की स्थापना हुई थी तो उसके लक्ष्य थोड़े अलग थे, फिर दूसरे चरण में इसका लक्ष्य जो हो जाता है वो स्वराज प्राप्ति हो जाता है, लेकिन यहां पर पूरी तरीके से स्वराज की बात नहीं की गई थी। तीसरे चरण में आकर के इंडियन नेशनल Congress का जो एम हो जाता है वो पूरी तरीके से स्वतंत्रता प्राप्त करने का हो जाता है। तो एक छोटा सा इंट्रोडक्शन, इसके बाद में आगे देखते हैं भारत में राष्ट्रीयता की उत्पत्ति के कारण। सबसे पहले जो नेशनलिज्म का भाव था भारतीय लोगों के बीच में वो किस तरीके से उत्पन्न होता है, उसके पीछे के रीजन क्या थे, तो इसके अलग-अलग कारण थे, उनको यहाँ पर हम देखेंगे। कुछ आर्थिक कारण रहे। आर्थिक कारण क्या थे कि भारत का आर्थिक रूप से काफी ज्यादा शोषण जो है वो ब्रिटिश सरकार के द्वारा किया जा रहा था। यहाँ से धन जो है वो इकट्ठा कर करके ब्रिटेन भेजा जा रहा था और इस संबंध में दादा भाई नौरोजी ने एक सिद्धांत भी दिया था, धन निष्कासन का सिद्धांत। इन्होंने एक बुक लिखी थी, बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है, काफी बार पूछी जा चुकी है, poverty and un British rule in India. 1867-68 के आसपास इन्होंने ये बुक लिखी और इसमें इन्होंने भारत के अंदर से किस तरीके से अंग्रेजों ने शोषण करते हुए जो धन था, भारत की संपत्ति थी, उसको ब्रिटेन पहुंचाया, इसके बारे में काफी अच्छी एक्सप्लेनेशन दी है। और इस बुक में ही दादा भाई नौरोजी के द्वारा जो प्रति व्यक्ति आय थी तत्कालीन समय में, उस टाइम पर जो प्रति व्यक्ति आय हुआ करती थी भारत के लोगों की, वो बीस रुपए प्रतिवर्ष आंकी थी, ठीक है, दादा भाई नौरोजी के द्वारा। इसी की इसी तरीके से एक और ऐसे ही मतलब व्यक्ति थे विलियम डगबी, इनके द्वारा 1899 में भारत के लोगों की जो प्रति व्यक्ति आय थी वो 18 रुपए प्रतिवर्ष आंकी गई थी। ये पहला कारण था आर्थिक कारण, क्योंकि आर्थिक रूप से भारत का शोषण किया जा रहा था। दूसरा कारण था आधुनिक शिक्षा का प्रचलन। जैसे ब्रिटिश यहाँ पर आए, पहले वो व्यापार करने के लिए आए थे, व्यापार के बाद में वो धीरे-धीरे भारतीय मामलों में हस्तक्षेप करने लगे और भारत पर धीरे-धीरे अपनी पकड़ को मजबूत बनाने लगे। तो कहीं ना कहीं उनको ये आवश्यकता महसूस हुई कि भारत में जो अंग्रेजी शिक्षा है या पाश्चात्य शिक्षा है उसका प्रचलन होना चाहिए। अंग्रेजी की शिक्षा का प्रचलन जब जो है अंग्रेज़ों ने भारत में करने का प्रयास किया तो कहीं ना कहीं भारतीय लोगों को ये लगा कि भारतीय जो शिक्षा पद्धति है उसकी उपेक्षा हो रही है, भारतीय संस्कृति की उपेक्षा हो रही है, भारतीय जो भी जिस तरीके से परंपरागत रूप से शिक्षा प्राप्त करते चले आ रहे थे उसकी कहीं ना कहीं उपेक्षा हो रही है। तो कहीं ना कहीं लोगों के मन में ये भावना हुई कि कहीं ना कहीं अंग्रेज जो हैं वो उनके पारंपरिक रीति रिवाजों को नष्ट कर देंगे। तो आधुनिक शिक्षा का प्रचलन भी जो कहीं ना कहीं एक ऐसा कारण कहा जा सकता है जिससे राष्ट्रीयता की भावना को बल मिला। इसके बाद में अगला कारण है आधुनिक न्यूज़पेपर्स। समाचार पत्रों का प्रचलन प्रारंभ हो चुका था। राष्ट्रीय प्रेस की नींव रखने का श्रेय जो जाता है वो जाता है राजा राममोहन राय को। इन्होंने संवाद कौमुदी अखबार निकाला, इन्होंने मिरात उल अखबार निकाला फारसी भाषा में, ठीक है। तो समाचार पत्रों से क्या होता है कि जो एक जगह की खबरें हैं दूसरे जगह के लोगों तक पहुंचती हैं, एक जगह की जो घटनाएं हो रही हैं वो दूसरे लोगों की पास तक पहुंचती हैं। इसके साथ साथ एक जगह पर ब्रिटेन के लोगों के द्वारा या ब्रिटिश सरकार के द्वारा भारतीय लोगों पर जो अत्याचार किए जा रहे थे, भारतीय लोगों का जो शोषण हो रहा था, उसकी खबरें जो है वो जन जन तक पहुंचने लगी। इसके साथ साथ कुछ ऐसे भी व्यक्ति थे जो ब्रिटिश सरकार के खिलाफ लगातार लिखा करते थे, उनकी आलोचना किया करते थे। तो इनसे कहीं ना कहीं एक जो नेशनलिज्म की भावना थी वो भारतीय लोगों के बीच में उभरी। अठारह सौ उनसठ में सोम प्रकाश जो है एक अखबार था, उसका प्रकाशन प्रारंभ होता है। किसके द्वारा? ईश्वर चंद्र विद्यासागर के द्वारा। इसके साथ साथ बहुत सारे अखबार थे, जैसे बंगदूत हो गया, अमृत बाजार पत्रिका शिशिर कुमार घोष ने ये निकाली थी, Kesari, Hindu, Pioneer, Maratha, Indian Mirror, ये इस तरीके के जो न्यूज़पेपर्स थे वो समाज में प्रचलित होने लगे और कहीं ना कहीं इनकी वजह से भारतीय लोगों में राष्ट्रीयता की भावना का उदय हुआ। इसके साथ साथ राष्ट्रीय साहित्य का प्रभाव भी भारतीय राष्ट्रवाद के उदय होने के एक प्रमुख कारण के रूप में देखा जा सकता है।
क्योंकि इस टाइम पर क्या था कि बहुत ज़्यादा, जैसे आज के टाइम पर आप देखते हैं सोशल मीडिया तो उस टाइम पर हुआ नहीं करता था, तो जो भी चीज़ें हुआ करती थी समाज की, उनको नाटकों के माध्यम से, मंचन के माध्यम से जो है लोगों तक पहुंचाया जाता था। जैसे आप देखते हैं कि आप जैसे मूवी देखने के शौकीन होंगे, आप फिल्में देखते होंगे, तो आज की फिल्में जो बन रही हैं, जैसे आप मॉडर्न टाइम की जो फिल्में हैं उनमें आप देखेंगे तो मॉडर्न समाज में क्या हो रहा है, आधुनिक समाज में क्या हो रहा है, उसका कहीं ना कहीं रिफ्लेक्शन उन तरह, उन मूवीज़ में देखने को मिलता है। आज से आप 20 साल पहले की मूवी देखेंगे तो उसमें कहीं ना कहीं 20 साल पहले के समाज का रिफ्लेक्शन आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर क्या हो रहा था कि बड़े-बड़े साहित्य लिखे जा रहे थे, किताबें लिखी जा रही थी, उपन्यास लिखे जा रहे थे, है ना। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा भी भारत दुर्दशा नामक एक जो है किताब लिखी गई 1876 में। नाम से ही आप समझ रहे होंगे भारत दुर्दशा, भारत की दुर्दशा किस तरीके से हुई थी, किस वजह से हुई थी। तो ये जब पब्लिश होती है तो लोगों तक पहुंचती है। लोग जब भारत की दुर्दशा के कारणों के बारे में देखते हैं, जहां पर कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं कि बहुत हद तक जो ब्रिटिश सरकार थी वो इसके लिए जिम्मेदार थी, तो कहीं ना कहीं लोग जो है वो उस चीज़ को समझते हैं, उस चीज़ पर विचार करते हैं, उस चीज़ पर मंथन करते हैं और उनके मन में एक राष्ट्रीयता की भावना का उदय होता है। राजनीतिक कारण भी थे। राजनीतिक कारण क्या थे कि इस टाइम पर आपको पता है कि जैसे पुराने टाइम में मुगल साम्राज्य का पतन हुआ था, है ना। तो मुगल साम्राज्य के पतन के बाद में कोई भी इस तरह का एकीकरण नहीं हुआ था। बेशक मुगल बाहर से आए थे, लेकिन मुगलों ने भारत में एक इंटीग्रेटेड शासन व्यवस्था की स्थापना की थी, एकीकरण किया था भारत का, है ना। तो मुगल साम्राज्य के पतन के बाद में इस समय पर किसी भी प्रकार का कोई भी पॉलिटिकल इंटीग्रेशन नहीं था, राजनीतिक एकीकरण का अभाव था। दूसरा था कि अंग्रेजी शासन जब आया तो अंग्रेजी शासन ने एक नकारात्मक प्रभाव तो भारत पर देखने को ही मिला, लेकिन इसके साथ साथ उसका एक फायदा हुआ। फायदा ये हुआ कि अंग्रेजी शासन की वजह से ही भारत के लोगों के बीच में जो एक तरह से गैप बन रहा था उसके एकीकरण में सहायता मिली। इसके साथ साथ तीव्र परिवहन और कम्युनिकेशन के जो साधन थे, संचार साधन थे, उनका विकास हुआ, है ना। जब संचार के साधनों का विकास हुआ, परिवहन के साधनों का विकास हुआ, लोग एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने लगे, एक स्थान की खबरें दूसरे स्थान तक पहुंचने लगी, लोगों में आपस में कनेक्टिविटी बनी, लोगों को एक दूसरे के विचारों को जानने का मौका मिला। रेलवे का इसमें एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन ये माना जाता है कि कार्ल मार्क्स ने भी कहा था रेलवे के बारे में कि रेलवे राष्ट्रीयता के उत्थान में सहायक होगी। इसके साथ साथ एडिसन ने भी बाद के वर्षों में ये कहा था कि रेलवे भारत के लिए वह कार्य कर देगी जो बड़े-बड़े वंशों ने भी पहले नहीं किया, ठीक है। इसके साथ साथ सामाजिक और धार्मिक पुनर्जागरण, ये भी भारत में जो एक राष्ट्रीयता की भावना थी उसके उदय होने में जो है इन्होंने कंट्रीब्यूशन दिया। दयानंद सरस्वती, स्वामी रामतीर्थ और काफ़ी सारे अन्य जो फिलोसफर थे, दार्शनिक थे या जो ज्ञानी ध्यानी व्यक्ति थे, उन्होंने समाज को जागृत करने का प्रयास किया। दयानंद सरस्वती ने कहा था कि स्वदेशी राज्य जो होता है वो सर्वोपरि होता है, सर्वोत्तम होता है। स्वामी रामतीर्थ के द्वारा कहा गया था कि मैं सशरीर भारत हूँ और सारा भारत मेरा शरीर है। तो कहीं ना कहीं इनके वक्तव्यों से, इनके उपदेशों से भारत के लोगों में राष्ट्रीयता की भावना का विकास हुआ। इसके साथ साथ ब्रिटिश सरकार जो है भारत के लोगों के साथ भेदभाव करती थी। ब्रिटेन के लोग और जो भारत के लोग, दोनों में अगर कंपेयरिंग करके देखें तो ऐसा नहीं था कि इस समय पर भारत के लोग जो है ब्रिटिश सरकार के अंतर्गत नौकरी नहीं करते थे। काफ़ी सारे ऐसे लोग थे जो ब्रिटिश सरकार के अंतर्गत काफ़ी सारी सरकारी सेवाओं में थे, लेकिन उन सरकारी सेवाओं में होने के बावजूद उनसे भेदभावपूर्ण व्यवहार किया जाता था। ना तो उनको उच्च पद दिए जाते थे, इसके साथ साथ एक ही समान पद पर एक यूरोपीय व्यक्ति है और एक भारतीय व्यक्ति है तो उसको वेतन भी जो है बराबर नहीं मिलता था। तो बहुत सारी भेदभावपूर्ण नीतियाँ थीं। इसके साथ साथ रंग भेद वाली जो चीज़ें थीं, ठीक है, काला और गोरा, जैसे अंग्रेज़ गोरे थे, भारतीय लोगों का जो रंग है वो थोड़ा सा काला होता है, तो इस वजह से कहीं ना कहीं नस्ल के आधार पर, उनके ओरिजिन के आधार पर भी उनसे भेदभाव किया गया। तो ये भेदभावपूर्ण नीतियाँ जो थीं ये भी कहीं ना कहीं भारत में राष्ट्रीयता के उदय में सहायक बनी। अब Congress की स्थापना अभी तक नहीं हुई है। Congress की स्थापना से पहले भी बहुत सारे राजनीतिक संगठनों ने इस चीज़ में काम किया था और ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध अपनी आवाज़ उठाई थी। ऐसी ही कुछ सोसाइटीज़ के नाम हैं, ऐसी ही कुछ संगठनों के नाम हैं जिनसे बार-बार प्रश्न पूछे जाते रहे हैं। जैसे बंग भाषा प्रकाशक सभा 1836 में इसकी स्थापना हुई कलकत्ता में, राजा राम मोहन राय के द्वारा की गई। लैंड होल्डर सोसाइटी, इसको जमींदारी एसोसिएशन कहते हैं हिंदी में, 1838 में इसकी स्थापना हुई कलकत्ता में, किसके द्वारा की गई? द्वारका नाथ टैगोर के द्वारा। पूछा गया क्वेश्चन है, याद रखिएगा, ठीक है। लैंड होल्डर सोसाइटी जो थी इसके भारतीय सचिव थे प्रसन्न कुमार ठाकुर, अंग्रेजी सचिव थे विलियम काबरी और लंदन में इसके रिप्रेजेंटेटिव थे जॉन क्राफर्ड। इसके साथ ही 1843 में ब्रिटिश बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी की स्थापना होती है जॉर्ज थॉम्सन के द्वारा। ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन 28 अक्टूबर अठारह सौ इक्यावन को इसकी स्थापना हुई राधाकांत देव के द्वारा। इससे पहले जो आपने दो चीजें देखी थी, एक आपने लैंड होल्डर सोसाइटी पढ़ी थी, लैंड होल्डर सोसाइटी और बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी, ये वाली, ठीक है। ये दोनों मिलाकर के ही, यानी दोनों का विलय करके ही ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन स्थापित किया गया था राधाकांत देव के द्वारा। इसको एक अन्य नाम से भी जाना जाता था, भारतवर्षीय सभा। इसके द्वारा हिंदू पैट्रियट जो एक बहुत ही महत्वपूर्ण पत्र था वो निकाला जाता था, किसके द्वारा? ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन के द्वारा। और इसी ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन के द्वारा आगे चल करके जैसे आप पढ़ेंगे नील विद्रोह पढ़ेंगे तो नील विद्रोह की जांच के लिए आयोग बनाने की मांग भी ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन के द्वारा की गई थी।
इंडियन लीग ये 1875 में स्थापित होती है शिशिर कुमार घोष के द्वारा, जो कि अमृत बाजार पत्रिका के संपादक थे। कलकत्ता स्टूडेंट एसोसिएशन 1875 में स्थापना हुई, किसके द्वारा की गई? आनंद मोहन बोस के द्वारा। इंडियन एसोसिएशन ये 26 जुलाई 1876 को स्थापित होता है, कहां पर? कलकत्ता के एल्बर्ट हॉल में। इसके संस्थापक थे एस एन बनर्जी, यानी कि पूरा नाम था सुरेंद्रनाथ बनर्जी। इनके साथ साथ इनके सहयोगी थे आनंद मोहन बोस, जो कि इंडियन एसोसिएशन के सेक्रेटरी थे, सचिव थे। इंडियन एसोसिएशन के द्वारा ही सिविल सर्विसेज आंदोलन चलाया गया, ठीक है। सिविल सर्विसेज आंदोलन को एक अन्य नाम भी दिया जाता है, भारतीय जनपद सेवा आंदोलन। अब सिविल सर्विसेज से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट्स देख लीजिए, जिनसे काफी बार क्वेश्चंस पूछे गए हैं। सिविल सर्विसेज का जन्मदाता माना जाता है लॉर्ड कॉर्नवालिस को, ठीक है। और प्रथम भारतीय जिन्होंने सिविल सर्विसेज की परीक्षा उत्तीर्ण की थी, उस टाइम पर इसको आईसीएस कहा जाता था, इंडियन सिविल सर्विसेज। तो ये सत्येंद्रनाथ टैगोर थे, 1863 में इन्होंने आईसीएस की परीक्षा पास की थी। आयु सीमा लगातार इसमें बदलती रही थी। 1861 में मैक्सिमम इसकी आयु सीमा होती थी 22 वर्ष, मतलब अधिकतम 22 वर्ष की उम्र तक ही सिविल सेवक बना जा सकता था। 1866 में इसको कम किया गया, 21 वर्ष किया गया। 1877 में इसको और कम कर दिया गया, 19 साल कर दिया गया। ये आयु सीमा में लगातार कमी कहीं ना कहीं इस बात का संकेत थी कि भारतीय लोग जो हैं वो इसमें भर्ती न हो पाए। 1923 में सिविल सर्विसेज एग्जाम का आयोजन आयोजन जो होता था वो पहले ब्रिटेन में होता था। 1923 के बाद से भारत और ब्रिटेन में एक साथ जो है इनका आयोजन स्टार्ट हो जाता था। ये कुछ सिविल सर्विसेज से जुड़े हुए फैक्ट्स थे। बम्बई एसोसिएशन अठारह सौ बावन में स्थापना होती है इसकी दादा भाई नौरोजी के द्वारा। बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन इसकी स्थापना भी जो है अठारह सौ पचासी में हुई थी। ये Congress की स्थापना के आसपास का समय था। संस्थापक थे बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन के फिरोज शाह मेहता। इनके साथ साथ बदरुद्दीन तैयब जी, के टी तैलंग और काशीनाथ त्र्यंबक भी जो है इसकी स्थापना के लिए जो है उत्तरदायी थे। पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना 1870 इंपॉर्टेंट है, काफी बार पूछा गया है, पीसीएस में भी पूछा गया है और इसमें भी पूछा गया है आरओ आरओ में, ठीक है। पूना सार्वजनिक सभा 1870 में स्थापित हुई, इसके संस्थापक थे महादेव गोविंद रानाडे, ठीक है। इनके साथ साथ इनके सहयोगी थे गणेश वासुदेव जोशी, ये आप याद रखेंगे। मद्रास नेटिव एसोसिएशन अठारह सौ बावन किसके द्वारा स्थापित किया गया? गजलू लक्ष्मी नरसी चेट्टी। मद्रास महाजन सभा पूछा गया क्वेश्चन है, 1884 में इसकी स्थापना हुई थी। संस्थापक थे एम बी राघवाचारी, इनके साथ साथ जी सुब्रमण्यम अय्यर और Anand Charlu. London Indian committee अठारह सौ बासठ में लंदन में स्थापित होती है, किसके द्वारा स्थापित होती है? पुरुषोत्तम मुदालियर के द्वारा। लंदन इंडिया सोसाइटी, ये ध्यान इसका दोनों अलग अलग नाम है। ये लंदन इंडियन कमेटी है, ये लंदन इंडिया सोसाइटी है। 1865 में इसकी स्थापना हुई थी लंदन में, किसके द्वारा? दादा भाई नौरोजी के द्वारा।
ईस्ट इंडिया एसोसिएशन एक दिसंबर 1866 को लंदन में इसकी स्थापना होती है। इसकी स्थापना भी दादा भाई नौरोजी के द्वारा की गई थी, ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की, और ये पूछा गया क्वेश्चन मैं आपको बताते चल रहा हूँ, ठीक है, और ये मैं से अंदाजे से नहीं बता रहा हूँ, मैंने जो प्रीवियस ईयर पेपर हैं काफ़ी बार लगाए हैं, काफ़ी बार देखा है, काफ़ी बार एग्जाम दिया, तो उसी बेस पे मैं आपको बता रहा हूँ। मुझे पता है कि कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं, नहीं तो आप चेक कर सकते हैं पेपर्स में, मैं जो बता रहा हूँ वो क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। सितंबर अठारह सौ चौरासी में थियोसोफिकल सोसाइटी का वार्षिक अधिवेशन होता है। कहाँ पे होता है? अड्यार मद्रास में। अठारह सौ चौरासी में ही इंडियन नेशनल यूनियन की स्थापना होती है, भारतीय राष्ट्रीय संघ इसको आप हिंदी में कह सकते हैं। अठारह सौ चौरासी में इंडियन नेशनल यूनियन की स्थापना हुई, यानी जिसको आप इंडियन नेशनल Congress कहते हैं, उसका वास्तविक रूप से हम ये कह सकते हैं उसका जो मूल नाम था वो इंडियन नेशनल यूनियन ही था। एओ ह्यूम के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। 25 दिसंबर अठारह सौ पिचासी को इसी इंडियन नेशनल यूनियन जो नाम पहले रखा गया था इसको चेंज करके इंडियन नेशनल Congress कर दिया गया था। आगे आप इंडियन नेशनल Congress जब स्टार्ट करेंगे तो इसके बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। तो 25 दिसंबर अठारह सौ पिचासी को इसका नाम पड़ गया Indian National Congress. A O Hume Indian National Congress की स्थापना से पहले यानी अठारह सौ चौरासी में जो वार्षिक अधिवेशन हुआ था अड्यार मद्रास में, उससे पहले लॉर्ड डफरिन से मिले थे। उस टाइम पर वाइसराय हुआ करता था डफरिन, तो ये डफरिन से मिलने गए थे शिमला में, है ना। तो इस पर उन्होंने चर्चा की थी एक संगठन बनाने के ऊपर। तो उस संबंध में इन्होंने एक सुझाव दिया था डफरिन को कि Congress जो है क्रांतिकारी असंतोष के लिए एक सुरक्षा का पार्ट का कार्य करेगी, एक सेफ्टी वॉल्व का कार्य करेगी, है ना। सेफ्टी वॉल्व कैसे कि उस टाइम पर एक असंतोष की भावना जो है सोसाइटी में पनप रही थी, क्योंकि कोई इतना बड़ा कोई संगठन नहीं था राष्ट्रीय स्तर पर, कोई भी आ, कह सकते हैं इतना बड़ा संगठन या कोई ऐसी संस्था कार्य नहीं कर रही थी जो सभी लोगों को जोड़ सके, और एक असंतोष की भावना थी ब्रिटिश सरकार के प्रति जो लगातार बढ़ती चली जा रही थी। तो कहीं ना कहीं ए ओ ह्यूम का ये सुझाव था कि अगर Congress जैसे किसी संगठन की स्थापना होती तो कहीं ना कहीं उस असंतोष के लिए एक सेफ्टी का पार्ट का काम करेगी Congress, ठीक है। तो बम्बई में जो है भारतीय राष्ट्रीय Congress की स्थापना होती है 28 दिसंबर अठारह सौ पिचासी को, है ना। तो ये पहला पार्ट है यहाँ तक। अब अगले पार्ट में हम कवर करेंगे भारतीय राष्ट्रीय Congress से आगे के टाइम को। तो छोटे-छोटे पार्ट्स में बनाऊंगा, बाद में मैं इसको क्या कर दूंगा, कंपाइल कर दूंगा एक ही वीडियो में, ताकि आप इसका रिवीजन कर सकें। छोटी-छोटी वीडियो होंगी तो आपको, आपके पास कम टाइम भी होगा तो आप उसको अच्छी तरीके से देख सकते हैं। और जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में कहा ही था कि एक चीज़ आप याद रखेंगे, जितने सारे फैक्ट्स हैं मॉडर्न हिस्ट्री के, खास करके Indian National Movement से जुड़े हुए, वो सारे के सारे फैक्ट्स आपको इस सीरीज़ में मिलेंगे। कोई भी फैक्ट्स छूटेगा नहीं और एक कहानी भी आप जो है वो समझ पाएंगे कि इस तरीके से आगे चीज़ें हुई। ये क्योंकि यहाँ से जो पहले का इंडियन नेशनल Congress से पहले का जो आज के मैं आज के इस सेशन में जो मैं आपको बता रहा हूँ ये सारे फैक्ट्स, या इंडियन नेशनल Congress की स्थापना से पहले कौन-कौन सी संस्थाएं ऐसी थीं जो काम किया करती थी, तो वहाँ तक जो है एक कनेक्टिविटी थोड़ी सी कम बनती है, क्योंकि इन संस्थाओं के बारे में जिनके नाम आपने अभी देखे बहुत ज़्यादा अंदर आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, है ना, इनके नाम ही आपको याद रखने हैं। लेकिन इंडियन नेशनल Congress की स्थापना के बाद से एक कहानी बनती चली जाएगी और चीज़ें कहीं ना कहीं एक दूसरे से कनेक्ट होती चली जाएंगी, तो वहाँ से जो है आपको चीज़ें बहुत बेहतर तरीके से समझ में आने लगेंगी। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं आपसे फिर एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।